वेल्कुम बाग तू जागो लहर जनाव हम वाफियर भी डिसकाशन कर रहे थे और आज हमारी मेमार में जोइन करे वाली है और अनकॉचिनेटली आज हमें कुछ इसता ऐसे जोइन करेंगे कि जब तक अगले टूर पे नहीं आएंगी तब तक यह हमें इस दुबारे से शो प वेल्कुम टिशो डॉक्टर शवाना कैसी है अस्वालेक्रम इसमिल्लै नमानीम जबर्दस आज आपके शो में इतना मजाता है और इतनी धेर सारी बातें करने को मिलती है तो आगास आप कहां से करेंगे अच्छा जी मुझे लगता है और आज कुंके यूनो मैं आयू थी आपे यूनिवेर्स्टी आप इनक्सरीतन और कॉलेजिस में रीच देनी मीरा डारेक्ट इंटरक्शन हुए यूथ के साथ पहले भी था विकॉसा हमें यूथ मैंटोर लेकिन जह डारेक्ट डियर्क ऍ्टरक्ट्यों और मेरी पूरी प्री टीम यूथी दे यूथ की और य और पहले वेले जो मापाप थे उनके अंदर जो ज़े जनरेशन गाप हमेशा से रहा, it's nothing new. लेकिन जो आज वाली जनरेशन है ने उनके पास डिजिटिलाइजेशन के वज़ा से वो इतने एवाल्व कर गए हुए और ये पिछले 10-15 साल में इतना ज्यादा फर्क आगया वे जनरेशन के अंदर के वो जो माबाप थे 1980 से पहले वो एवाल्व नहीं कर रहे और वहीं के अटके हुए जबके जो नहीं यूथ और मिलेनियल्स है 1980 के बाद जो बच्चे पैदा हुए बिकास आफ दे कम्प्यूटर्स बिकास अफ दिस गूगल और वह बहुत आगे चले गए इसकी वज़ए से गाप बहुत जादा बढ़ गया वह एक जगपे हुए ये बच्चे आगे चले गए हैं ये हर चीज को वाय कर रहे हैं और इनको लग रहा है कि माबाब सुनने रहे उन तक ये उनके दिलों जो होता है एक गाप और वो उनके दमाग कहते हैं जी उनके पल्ले नहीं पाड़ रहा है ये वाला चक्कर हो गया हुए और इसलिए बच्चे अगला माना जहनियत थी जो गलोबलाइजेशन जो दुनिया को देख देख के उनके अंदर आ रहा है ना वहर चीज को क्वेशन करते हैं और हमारे अगर देखा जाए तो जो गलामाना जहनियत थी जो 70 साल पहले जो हम लेकर चल रहे हैं ब्रिटिश एम्पायर के बाद क्य अगर कोई भी इंसान कंपिटेंट हो उसको पता हो कि वो क्या बात कर रहा है उसके पास नौलेज हो विजडम हो और वो आगे से सही तरीके से बच्चे को गाइड कर सके चाहे वो टीचर हो या माबाप हो माबाप को भी पता है कि वेर देर कमिंग फ्रॉम और अगर कोई ब सब्सक्रा देखे अगर आप कह देना कि नहीं दिस वर इट इस हमने तो ऐसे ही करना बचे कहेंगे नहीं हमें बताओ कि इसके पिछे लॉजिक क्या है प्रैक्टिकली हमें समझाओ और अगर वो लैक अफ नॉलेज हो तो किसी टीचर या मैंटोर से बात कर लें अगर टीच बढ़ता जा रहा है और दूरियां आती जा रही है अच्छा एको कि इलावा डॉक्षर शवाना कुछ हम लोग यही समझते हैं कि हम बढ़े हैं तो हम ही बच्चों को सिखा सकते हैं डेफिनिल जिसे आपने बात की एक्सपोयर से बच्चों की जो डिजिटल जो आप कहलें से बढ़े हैं और शेटियर्ट जो जो अदू बढ़े है जो जो बहुत सारी चीजिय बढ़ गई है इस बढ़े इक इस बढ़े बढ़े है वही बात बैदे हैं बच्चा सही भी कर रहा है तो इसको denile मून दो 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 ढ़ा डेते हैं कि एक तो अन्हार स्था में आ जाती है छाइब करते हैं कबिए बच्चह करने के लिए चिएफिति कुलाइ नालेज ही दूसरा कभी-कभी बच्चों के भी बच्य की निए बात करने के लिए, Ilk में चनल prestah करते हैं और जहन में उसका अंसरा के बैठे होते हैं llegarod तो यह चुडा रहे होते हैं, तो यह दोनों तरफ mutual traffic है, कि दोनों को समझना चाहिए, माबाप एक जगह रुख नहीं सकते, बढ़ते time के साथ अपने आपको evolve करें, अगर हम वो 15-20 साल पहले वाले सारे rules regulations लगाएंगे, तो वो काम नहीं करेंगे, और जो बच्चे हैं उनको जब भी बाएर किसी लड़के को पहनी भी देखे होंगे, घर आके नहीं discussion चट जाती है, कि तमीज है, क्या के गुंते रहते हैं, लड़के वो टाइट जीन्स पहन के फिरते हैं, पहले हम कहते तो लड़कियां पहन के हैं, तो fashion बदलता रहता है, यह वाली मैं हमेशा चीजें बड़ी periphery of life में होनी चाहिए, periphery of life का मतलब है कि इसको center या core बना के इतना pressure या stress और अपनी main discussion का यही topic नहीं होना चाहिए, कि तुमने क्या पहनना है, तुमने कैसे बात करनी है, यह सारी चीजें आजसा-जसा आप घर के महौल से सीखते हो, लेकिन इसको इतना glorify पाइना करो कि जो major subject है, जो major life के अंदर issues है, वो discuss नहीं करने, वो carpet के नीचे गुसा देने, और छोटी-छोटी बातों पर हम दिन में इतना time गुजार देते हैं, कि वो major चीजें बच्चें के साथ डिसकस नहीं होरी, major चीजें यह हैं, जी कि उनके साथ आप बैट के बात क मैं कल किसी एक party पे थी, जहां पे एक वालदा आई और वो बड़े हुस्योरीं थी बच्चे के साथ, कि 7 बज़े से लेके 10 बज़े तक रात तक इसनी science की student है, इसको पढ़ना चाहिए, मैं इनका इसके extra curricular के है, extra curricular का है, तो हमर पर पस time नहीं है, और इसको पढ़ना चाह सबसे पहले तो माबाब को यह देखना चाहिए, कि बच्चे को अगर आप force कर रहे है कि ग्रेट अच्छे आए, बच्चों का काम है कि ग्रेट अच्छे आए, माबाब का काम है, उनकी जाब है कि महबद दें, selfless महबद करें बच्चों के साथ, लेकिन इतना pressure and stress अगर वो frustrate हो जाते हैं, सबसे important बाची है कि यह पता करें कि अगर आप बच्चे को इतना stress यह frustration दे रहे हैं, तो दे क्यों रहे हैं, आप क्या चाहते हैं कि वो बच्चा जाके happy हो, यह सिरफ career करें, goal का है आपका, मतलब वो कहेंगे career हो, क्योंकि career होगा तो successful होगे, successful होगे तो पैस आएगा, मसला यह कि टांग जाके तूटती है पैसे पर, पैसे को हमने इतनी एहमियत दे दी हुई है कि माँ बाप भी सिरफ बगैर सोचे समझे, कि बच्चे की खुशी किसमे है, चाहते आप यह हैं कि बच्चा खुश इंसान बने, चाहते आप यह हैं कि बच्चा productive बने, चाहते आप यह हैं कि वो अपने फैसले खुद कर सके और जिंदगी में खुश रह सके जब वो मच्योर हो जाए, लेकिन अन्नोइंगली, सब कॉशिसली आप उसको इतना स्ट्रेस दे रहे हैं कि ग्रेड अच्छ आएं, ग्रेड अच्छ आएं, और दौर लगाई हुई है आपने अपनी, क्योंके, because sometimes माबाप खुद कहीं पे कोई ना कोई कमी थी, या पैसे की वज़ा से वो खुद जो है कही ना कहीं पीछे रहा गए, वो चीज़ वो चाहते हैं कि बच्चा जो है उस रेस में पीछे ना रहे, और अपनी में रूमिया उसमें मुंतकिल करके कहत से बात करती हूँ, मुझे लगता कि बच्चों से जादा माबाप को जो है, चांसलिंग की जरूरत है, उनसे बैठ के कोई पूछे कि आप चाहते क्या है, कि बच्चा खुश रहे, successful रहे, खाली यह नहीं कि पैसा आने से successful होगा, बड़े-बड़े अमीर लोग देखे हैं, लाइफ में और nine to five job करके और बहुत पैसा कमा के suicide कर लेते हैं, क्योंकि जिन्दगी गुजारने का जो उनको अमल है, यह जिन्दगी experience करने का अमल जो है, खुबसूरती वो नहीं आती, अब अगर आप अपने बच्चे को कहेंगे कि आपने friends से नहीं मिलना तो उसकी social skills emotional quotient, emotional quotient होता है, अपने जज़बात को कैसे control रखते हैं और लोगों के साथ कैसे interact करते हैं, जो लोग emotionally intelligent होते हैं उनकी relationship जादा अच्छे होते हैं, आगे जाके वो maintain कर सकते हैं, जबरदस्ति की बज़ बताइब करनी और फ़ otherwise फुर प्रवर्स तरह रहा है and none इस तरह prevention का ने say n90 कोई ND Aldải कोई ना साथी में करने से पहले कोई काॉंसलिंग nine ना बचन पधा करने से पहले कॉंसलिंग है ना कोई medical counselling है ना कोई career counselling है बच्चे कहते हैं जी हम करते हैं चीज़े कांसलिंग निया prevention नहीं है drugs बहुत जादा होगी है drugs को रोकने के लिए मैं भी वो खिसी शोबे बाद कर रही थी कि वो urine test आ जाएंगे blood test आ जाएंगे वह तो तब आएंगे ने जब उसे drugs शुरू करते हैं drugs करने से पहले प्रिवेंशन कैसे आप कर रहे हैं वह relationship है एक social support है आपकी बच्चे उस support को they are feeling the lack of it वो कह रहे हमारा वह lack नहीं है support system घर में एक नहीं चीज़ बच्चों ने पकड़ लिए स्मार्ट हो गए है महाबाप से बहस नहीं करते हैं उस बहस को बचने के लिए जो हां हां कहके बाहर चले जाते हैं बाहर जाके करना उन्हें उन्हें वह दिल करता है तो they are more reliant on the friends अगर वह इतने जादे dependent होंगे fair pressure पर तो फिर यह बहुत important है कि उनके आगे से friends कैसे हैं अगर अच्छी company है luckily तो बच जाएंगे अगर अच्छी कमपनी है कम होता है कि आप experiment ना करें and venture ना करें तो वह हो सकता है बेरारवी की तरफ चले जाएं तो अगर आप घर में उनके स और उसकी जिन्दगी में लेकर आएं जो उनको judge किये बगार उनको advise कर से के अच्छा पेरेंस की sometimes वही opinion तो वेरी करते हैं बच्छो और वह generation gap भी है कुछ exposure की भी कमी लेकिन अधायन बहुत सारी चीजों में हम बच्छों को force करते हैं force करने से बच्छे बागी भी होता है औ कभी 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 बात communication की कभी है और वह यही बात आ गई कि बच्छों माबाप जो है वह एक जगह पर अटके हुए बच्छे तेज हो गए वह बहस नहीं करते और फिर उसकी वजह से कभी कभी बच्छे भी चीजें चुपा रहे होते हैं actually majority time पर चुपा रहे होते हैं तो वह जब अगर दो चाज चीजों में पकड़े जाएं तो ट्रस्ट लूज हो गया जब वह तो माबाप कहते हैं हम तो पहले ही इस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं तो जब ट्रस्ट की बात आ जाती है एक साइकल बन जाता है तो उनको वह आप मैने फृड़म भी उनसे ले ले ल चाहिए कि जब उनको पता चल जाए कि मेरा बच्चा ग्रेड बहुत अच्छे लेकर आ रहा है और बहुत तो उसको पॉजिटिव रिनफोर्स कीजिए उसके पास और प्रेशर मत डालें उसको एक्ट्रा करीकलर के लिए आप खुद उसको इनकरीच करें उसे कहें कि जाओ तुम एक्ट्रा करीकलर भी करो अच्छे दोस्त भी रखो टाइम मैनेजमेंट सीखो हम लोग फोकस्ट हैं सिर्फ स्टूडेंट लाइफ के उपर ग्रेड के उपर बच्चों को यूनिवर्सटी के लिए रेडी कर लेते हैं जब वो यूनिवर्सटी से निकल के यूनिवर करके दिन रात उनको पढ़ा रहे हैं उनको यह समझ नहीं आ रही कि ग्रेड अच्छे आ जाएंगे वो डिग्री ले लेंगे वो किसी एक जॉब पे चले जाएंगे उससे आगे उनकी जिंदगी की क्वालिटी क्या होगी हम जिंदगी में बच्चों को तयार नहीं कर रहे एक ऑच्छी क्वालिटी ओफ सतियो क्या रहा है रहे हैं क्वालीटी आशया कराएं इधियों कि मցट अक्टर साने में में राज़त हैं उनको डिस्टेंस वो जाने के सवी पिरिट गईक करतें तब तको ऐस समझते हैं मैं या उसमें हर चीज आती है बच्छे जो सपोर्टस में अच्छे होते हैं उस्टडी में भी अच्छे होते हैं जिनके अगर आप दूसरे तैलेंट को भी एन्हांस करें तो ओवरॉल एक कम्प्रिट अपरसनालिटी बनाएं उसको सिरफ एक बुकवर्म बना भी देंगे यखीन के जब वो शादी हो जाएगी किसी और रिलेशनशिप में जाएंगे तो वो नहीं अच्छी तरह गुजार सकते हैं क्योंकि जिन्देगी गुजारने का तरीका नहीं सिखाया, सिर्फ कताबें पढ़ने का तरीका सिखाया, दूसरी बात यह है कि माबब जो है उन्ची बात में येल करते हैं, चीखते हैं और फिर कहते हैं कि बच्चे हमारी बात नहीं सुनते, कोई भी इनसान जो चीखता है वो या अपना मैसेज एक रॉस ही नहीं कर सकता है, चोटे होते से यह तर्बियत सीखें, करें बच्चों की, वो करें नहीं जी हम जो मर्जी कर लें, दो दफ जो बच्चों चीख रहे होते हैं, बच्चे बच्पन से सीख लेते हैं कि कोई भी काम बगैर जब तक उनको जाड़नी पड़ेगी, उन्ची हमाज में बात नहीं होगी, उनकी कंडिशनिंग होगी, उन्होंने काम भी नहीं करना, शुरू से आपने उनको ये सिखा दिया, अगर बच्चा दूसरे कमरे में चीख रहा है, जिस मर्जी एज का, make an effort, उठें अपनी चेर से उठके, हांडी पका रही हैं, जो मर्जी कर रही हैं, उठें बच्चे के पास जाएं, बच्चे के पास जाके उसे आई कॉंटेक्ट कीजे, बच्चे की जब आंखों में इस वरी effective, उसकी आंग को बजा के, उसके कंदे पे हाथ रखके, एक आपने उसे विजन दी, आपने पूरी अटेंशन दी के मैं तुम पर फोकस कर रहा हूं, दूसरा आपने उसको टच दिया, फिजिकल, फिजिकल टच की इंपोर्टन्स को मत भूलिये, बच्चों को पर फिजिकल टच इंसान एक दूसरे को वाइबस दे रहा होता है, तो उसको टच करके उसे कहें, बेटा, अब ये काम नहीं करना, और इस से ये इतना effective होता है, बजाएज के आप चीखें मारी जाएं दूसरे कमरे से, तो इसको कहते हैं, छोड़ी छोड़ी बाते होती हैं पहली में वान में ये टीकनीक लिए of और चीखें मेने उसको बच्चें की वाओन के ऊजाएं कर वाद में बातना होती हैं, आप तो बच्चे को पता होने록ियर झाएं लेकिन पहली ही आवाज में अगर उसने काम नी किया तो उसको पता होने चाहिए कि पहली ही बात में माबाब की उठके करना है हमारे माबाब छे दफा बोलते रहते हैं फिर खुद लेजी होते हैं यह कौन उठे मैंनत करनी पड़ेगी च्छटी आवाज में उठके बच्छे को चल जी इसकी पटाई करो तो यह च्छोटी बात नहीं होती हैं जिनका आपको ख्याल रखना चाहिए कि बच्छों के साथ क यूमिनिकेशन हमेशा मैं कहते हूं you raise yourself before you raise your kids बबकुल ऐसा है यह च्छोटे च्छोटे टिप्स काम करने चाहिए बच्छों के साथ बैटके उनकी बात पहले सुनें और फिर उसके साथ बैटके देखें कि उसका maturity level क्या है अगर stage 3 है तो उसको help करें reward करें उसको admire करें दोस्तों के सामने वो चाहते हैं उनकी खुदारी है, जिस तरह आपकी खुदारी होती है, कि उनकी तारीफ की जाए, उनको एड्मरेशन चाहिए होता है, तो कोई अगर ऐसी और अक्सर पेंस के आदित भी होती है, देखो यह कितना काम करते है, तुम देखो कितना है निगम म अपने दोस्त के साथ, उसको वहीं पे जलील कर रहे होते हैं, तो मेरा मतलब है कि बच्चों को बहुत ही अच्छी करने के लिए, उनकी हमेशा बेजा तारीफ नहीं, लेकिन उनको पॉजिटिव जो है रिनफॉर्स करते रहें, नेगिटिव क्रिटिसाइज मत कीजिए, उ लोगों के सामने तो बिल्कुल भी नहीं, और अपने जो तनाजात है मिया बीवी के, वो डबल मेसेजिज भी बच्चों को मत दीजिए, अगर वो कहता है, बच्चा पूछता है कि मैंने इस जगह जाना है, और माने कह दिया नो, तो अगर वो बच्चा जो होता है, मैंने अगर माबाप कोई बात कर रहे हैं तो दादा दादी अपनी अथौरिटी लियाएंगे, जी सादावी कोई रोल है बच्चे को रेस करने में, वो सेकंटरी होता है, अगर मा या बाप में से कोई एक मैसेज दे देता है, तो बनों को एक मैसेज देना चाहिए, और अगर जाके अलग से डील करके क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, फिर वो मैसेज बच्चे को दें, डबल मैसेज मत दें, और कभी भी बच्चों को किसी के सामने मठ दांटी है, बाद में जाके बात कर लें कि तुमने बेटा यह गलत किया था और इसको ऐसे ऐसे ठीक क पता है, हमारी यहां एक और बड़ा मसलह है, बच्चे जिन बच्चों के साथ hangout कर रहें उनका पता ही नहीं है, उनकी families का नहीं पता, यह नहीं पता है कि वो बच्चों के आग से दोस्ट कौन है, उन्रे दोस्ट की families कौन सी है, माबाब को effort करनी चाहिए कि तरफ उनके दो जो आप बिसलाइक करते हैं और आप नहीं चाहते कि बच्चे का एक्सपोजर हो ठीक हो गया अच्छो डाक्टर शमाना अच्छों कि हम पेरेंटिंग स्केल्स के हवारे से बात करें हैं को मैसिज डीचिल जो आप हमारे देखने वालों को देना चाहें मैं हमेशा जी यही कहती हूं कि आप प्लीज अगर माबाप को चाहिए कि एवाल्व किरें और यह आजकल का टाइम है उसमें आप कल्चर वैल्यूज रिलिजन यह सारी चीज़ें लेकर साथ तब चल सकते हैं अगर आप अपना क्यूमिनिकेशन गैप बच्चों के साथ कम करे इसका यह मलब नहीं कि जाके जो कंप्यूटर साइंसी आप भी सीख लेंगे उनको जिए गुजारने का तरीका सुखाएं सिर्फ ग्रेड़्स हासिल करने का नहीं उनको रेडी करें दुनिया के लिए यूनिवर्स के लिए रिलेशन्शिप्स के लिए इस तिरफ गुजारने का तरीका सिखा सके थांक्यू वेई में डॉक्टर समाना बहुत शुक्तिया इतनी जबदस बाते बताने के लिए जिनाब डॉक्टर समाना डेफिनेटली वे नेक्स्ट वे जोईन करने वाली है और आज हमने आपको परेंटिक्स कर्स के अवाल से डीटेल डिस